जी मैम, जिस तरह से आज कुछ पेरेंस जो थे प्राइवेट स्कूल से दुखी होकर आपके कर्याले के बाहर पर दस्यन कर रहे थे, तो आपसे उनकी मुलाकास दूई, तो क्या आश्वासन आपके दौरा उनको जेए गया? देखे, कुछ पेरेंस जो इस समय हरास्ट फिल कर रहे हैं, क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स की बहुत ज़्यादा एक्ज़ादा फिल ली जा रही है, और टेक्स्बुक्स जैसे वो अपनी मर्जी की प्रिस्क्राइब कर रहे हैं, उनको चार्ज कर रहे हैं, इसके ये चीज अलड़ी डिपार्टमेंट के नोटिस में है, और डिपार्टमेंट ने अलड़ी उस पे एक्शन, हम अलड़ी उस पे एक्शन ले रहे हैं, जिसे हमारी टीम्स बनी हुई है, जो अलग-लग स्कूल्स में गई हैं, उनको स्कूल्स में जाके उन्होंने पूरा वो कि किस स्कूल का क्या फी स्रुक्चर होना चाहिए तो जिन स्कूलों ने फी फिक्सेशन कमेटी को अप्रोच नहीं किया है उनके लिए अभी डिसेंटली उन्रेबल हाई कोट का एक जजमेंट आया है जिसमें यह कहा गया है कि उनको 2014 का फी स्रुक्चर और अगर उसके ओपर कि उनको ने कोई एन्हांस्मेंट की है तो 9% इतनो इसके साथ को रिफंड होगा उसी दिशा में हम काम कर रहे हैं कंप्लाइंस कर रहे हैं डिरेक्शन की और उसमें हम आगे एक स्कूल की हमने फी स्रुक्चर उनसे मंगवाया है जो लोग जो स्कूल कंप्लाइ नहीं उनके अगेंस्ट हम strict action जो भी बनता होगा under rules वो हम लेंगे that is what I have told parents और उनको यह बताया गया है कि ऐसा नहीं है कि department कोई काम नहीं कर रहा था हम already काम कर रहे थे लेकिन अब और ज़्यादा क्योंकि admission process चल रहा है और बहुत सारे parents को यह लग रहा है कि अगर वो fee दे देंग हायर चार्जेस पे बाद में उनको refund नहीं होगा तो इसलिए हमने एक एक स्कूल के लिए जितने भी उन्होंने नाम हमें स्कूल के दिये हैं along with documentary proof हमने उसके लिए committees अलग से बना दी है in addition to जो हमारी teams किसी भी स्कूल में randomly जाएंगे उसके अलावा in particular schools में हमारी teams जाएंगी और वहां पे जो particular complaint without revealing the identity of the child or parent वो हम उनके grievance को address करेंगे।